रोहतक के लाखन माजरा खंड के एक गाव के यूवक को ससुराल वालों ने जम कर पीता। आरोप है कि यूवक को बंधक बना कर गुपतांगों पर मिर्ची लगा दी गई। पुलीस ने पीडित की साली सास वद दो सालों के खिलाफ केस दर्ज किया है। पुलीस के मताबिक यूवक ने अपनी शिकायत में बताया कि 12 साल पहले उसकी जीन जिले में शादी हुई थी। उसके तीन बच्चे हैं जो उसके पास ही रहते हैं। ससुराल वाले किसी ना किसी बहाने उसके घर आते हैं और मारपीट करके चले जाते हैं। 27 मार्च को उसकी पत्नी माई के गई थी जो देर से वापस आई। उसने देरी से आने का कारण पूछा तो वह जगडा करने लगी। साथ ही फोन करके अपने घरवानों को बुला लिया। मंगलवार दोपहर करीब एक बजे उसके दो साले, सास, साली और एक अन्य लड़का आए और आते ही उसके साथ गाली गलोच करने लगे। पत्नी ने भी उनका ही साथ दिया। दोनों सालों ने उसके हाथ वपैर बांध दिये। सास वशाली ने हाथ पकड़ लिये। इसके कपरे उतार कर उसके नीजी अंगों में डंडे से लाल मिर्च लगा दी। उसकी चीक पुकार सुनकर आसपास के लोग एकत्रित हो गए। आरोपी ग्रामेनों को एकत्रित होता देखकर उसे जान से मारने की धंकी देकर भाग गए। ग्रामेनों ने उसे आजाद पूरे घटनाकरम की सूचना पाकर उसकी बहन वजीजा भिवानी से गाव में पहुचे। गायर को अस्पताल में दाखिल कराया गया है। पुलीस ने मामला दर्स कर जाच शुरू कर दी है। गर आकर इसके साथ नाजाई मार्पिट की है। मार्पिट की है। खर्णे में शिकायत में ये बात भी आई है कि उन्होंने मिर्च के साथ गुदा में डंदा की है। तेडित की मेडिकल प्रिक्शन हुआ है। रग्टर शौप से मेडिकल तियार कर आगे हमने एफ़े आफ दर्ज की चले वो के खिलाब मामला करते हैं तो आप क्या दर्ज किये गिरफतारी के प्रियास किये जा रहे हैं और मेडिकल जो पेडित का हुआ है उसके बारे में डाक्टर साथ से ओपिन दी जा रहे है हुआ हुआ है